गुड मॉर्निंग, सभी का स्वागत है C.L. CAREER ACADEMY में। आइए हम आज का Current Affairs पढ़ेंगे, शानदार Current Affairs और साथ ही साथ इसके जो स्टैटिक जीके के फैक्ट होंगे जो आपके परीक्षा के लिए बेहद महत्वपूर्ण होगा और यहीं से प्रश्न आएगा। आप लोग इसको पढ़िए और शानदार तरीके से इसको आप लिख लीजिए, महीने का Current Affairs आपका खुद ही बन जाएगा। 9 सितंबर 2022 को किसने टीबी मुक्त भारत अभियान की शुरुआत की? तो भारत में टीबी मुक्त भारत अभियान की शुरुआत करवाई गई है, ये किया है भारत के राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने। इसका सही जवाब होगा टीबी मुक्त भारत अभियान 2025 तक भारत से टीबी मुक्त करना, टीबी समाप्त करना है, टीबी समाप्त करना, तो <clears throat> ये किया गया है। नई स्वास्थ्य नीति जो आई थी, नई स्वास्थ्य नीति 2017 में 2025 तक, है ना, 2025 तक टीबी को समाप्त करने की बात की गई थी, समाप्त करने की बात की गई है, अर्थात लक्ष्य रखा गया है, लक्ष्य रखा गया है। ये बात याद रखिएगा। तो टीबी मुक्त भारत अभियान 2025 तक टीबी को समाप्त कर देना है भारत से, ये टारगेट रखा गया है, ये याद करें, वेरी महत्वपूर्ण है। और <clears throat> इसके लिए जो द्रौपदी मुर्मू हैं, ये भारत की 15वीं राष्ट्रपति चुनी गई हैं, पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति, दूसरी महिला राष्ट्रपति हैं द्रौपदी मुर्मू। तो ये टीबी मुक्त भारत अभियान, टीबी को समाप्त करने का, टीबी एक वायरस बैक्टीरिया से होने वाला एक बीमारी है, है ना, जो एक दूसरे से फैलता है संक्रमण से। मनसुख मांडविया हमारे स्वास्थ्य मंत्री हैं, स्वास्थ्य मंत्री हैं मनसुख मांडविया, ये भी याद रखें। जगदीप धनखड़ नए उपराष्ट्रपति और ये भारत के 14वें उपराष्ट्रपति हैं, राज्यसभा के सभापति हैं। भारत में स्वास्थ्य क्षेत्र 2025 तक बढ़कर कितने बिलियन डॉलर तक पहुंच जाएगा स्वास्थ्य क्षेत्र? तो भारत में जो स्वास्थ्य क्षेत्र है वो बढ़ते हुए पहुंच जाएगा 50 बिलियन डॉलर तक। भारत का स्वास्थ्य क्षेत्र की जो ब्रांड वैल्यू होगी 2025 तक जो है 50 बिलियन डॉलर की होगी। आप लोग ध्यान रखेंगे, बेहद महत्वपूर्ण है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है आप याद रखिएगा स्वास्थ्य क्षेत्र। भारत में स्वास्थ्य क्षेत्र के लिए योजना शुरू हुई थी आयुष्मान भारत अभियान, आयुष्मान भारत अभियान, अभी आयुष्मान भारत मिशन है ना, इसके तहत योजना है प्रधानमंत्री इस मिशन के तहत, इस मिशन के तहत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, इसको शॉर्ट में बोला जाता है पीएम जय, जे ए वाई, पीएम जय। इस योजना के तहत प्रत्येक परिवार 5 लाख रुपया प्रतिवर्ष स्वास्थ्य बीमा प्राप्त करेगा। इसके लिए एक आयुष्मान कार्ड बनाना होगा। तो ये चीजें आप ध्यान रखिएगा, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना है ना, बहुत ही महत्वपूर्ण है। <clears throat> 2019 से ये लागू है। तो 50 बिलियन डॉलर का हमारा स्वास्थ्य क्षेत्र पहुंच चुका है, बेहद महत्वपूर्ण है। भारत 2000 एसबीआई के अनुसार, ये भी ध्यान रखिएगा, एसबीआई के अनुसार भारत 2029 तक दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी, तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगी। हाँ, जर्मनी और जापान को पीछे छोड़कर अर्थव्यवस्था बन जाएगी। अभी कौन से नंबर पर है? अभी यूके को पीछे छोड़ा है और पांचवें नंबर पर है वर्तमान में। पांचवी सबसे बड़ी इकोनॉमी भारत की है। भारत से चार सबसे बड़ी इकोनॉमी कौन सी है? अमेरिका 1 नंबर, चीन 2 नंबर, जापान 3 नंबर, जर्मनी 4 नंबर, भारत 5 नंबर, 6 यूके, 7 रूस। अगला प्रश्न देखिए, हाल ही में अपशिष्ट प्रबंधन में विफलता के लिए एनजीटी ने किस राज्य सरकार पर, किस राज्य सरकार पर, किसने एनजीटी ने किस राज्य सरकार पर 3500 करोड़ का जुर्माना लगाया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा Paschim Bengal is the right answer. ये अब तक का एनजीटी के द्वारा लगाया गया सबसे बड़ा जुर्माना है, नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल ने लगाया है। किस लिए लगाया है? पर्यावरण, पर्यावरण की अनदेखी के लिए, पर्यावरण की अनदेखी के लिए, है ना। एनजीटी का ही काम है, पर्यावरण के किसी पर्यावरण परिस्थिति को किसी भी तरीके से कोई क्षति होती है तो इसके लिए यह कदम उठाता है। पर्यावरण की अनदेखी के लिए यह किया गया है। एनजीटी ने पश्चिम बंगाल पर लगाया है 3500 करोड़ का जुर्माना। तो ये ध्यान रखेंगे, बहुत महत्वपूर्ण है।
चलिए और देखेंगे एनजीटी के बारे में, नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल है ना, नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल, इसका मुख्यालय नई दिल्ली, नहीं वो गड़बड़ है, नई दिल्ली में होगा, इसको बदल लें, है ना, नई दिल्ली, मुख्यालय नई दिल्ली में है और इसके जो प्रमुख हैं आदर्श कुमार, है ना। तो नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल स्थापना हुआ था, स्थापना 2010 में, स्थापना 2010 में हुआ था संसद के अधिनियम के द्वारा, संसद के अधिनियम, अधिनियम द्वारा। यह एक प्रकार का सांविधिक निकाय है। तो ध्यान रखिएगा 3500 करोड़ का जुर्माना पश्चिम बंगाल पर। हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री ने मुजीब छात्रवृत्ति का ऐलान किया है? मुजीब छात्रवृत्ति का ऐलान किया है किस देश की? बांग्लादेश के प्रधानमंत्री ने मुजीब छात्रवृत्ति का ऐलान किया है। और किसके लिए? जैसे, अ, 1971 में जो 1971 में बांग्लादेश मुक्ति, बांग्लादेश मुक्ति संग्राम, जो भारत पाकिस्तान युद्ध था, बांग्लादेश मुक्ति संग्राम में, संग्राम में जान गंवाने वाले, जान गंवाने वाले या गंभीर रूप से घायल लोगों के लिए, लोगों के परिजनों के लिए, लोगों के लोगों के परिजनों के लिए यह शुरू किया गया है, यह शुरू किया गया है। तो ध्यान रखेंगे, ये इसीलिए शुरू किया गया है। मुजीब छात्रवृत्ति योजना बांग्लादेश के मुजीब है, बांग्लादेश के पिता कहे जाते हैं मुजीबुर रहमान, उनको अंतर्राष्ट्रीय गांधी शांति पुरस्कार भी मिल चुका है पिछली बार का, अंतर्राष्ट्रीय जो है गांधी शांति पुरस्कार भी मिल चुका है। मुजीब छात्रवृत्ति योजना उन्हीं के नाम पर शुरू की गई है, बांग्लादेश के राष्ट्रपिता। अभी उनकी पुत्री हैं शेख हसीना, बांग्लादेश की प्रधानमंत्री भारतीय दौरे पर आई थी तीन दिनों के लिए, तो उसमें सात समझौते पर हस्ताक्षर भी हुआ और इसकी घोषणा भी की गई है। तो बांग्लादेश का अगर हम बात करें तो बांग्लादेश की राजधानी है ढाका, बांग्लादेश की राजधानी ढाका है। और बांग्लादेश जो है इसकी प्रधानमंत्री हैं जो अभी आई थी शेख हसीना, शेख हसीना। और इसकी मुद्रा क्या है? टका। ये भी याद रखेंगे, इसकी मुद्रा जो है वो टका है, है ना। और इसकी स्थापना देश के कब बना था? दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर में, दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर में ये बना था। तो इस तरीके से बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। भारतीय मूल की सुएला ब्रेवरमैन को किस देश का गृह सचिव नियुक्त किया गया है? है ना, भारतीय मूल की जो है सुएला ब्रेवरमैन है उनको किस देश का गृह सचिव नियुक्त किया गया है? तो अभी जो है ब्रिटेन में नई प्रधानमंत्री बनी है लिज ट्रस, है ना, हाँ लिज ट्रस बनी है। तो उन्होंने अपना जो है क्या बनाया है, गृह सचिव नियुक्त किया है। तो इसका उत्तर हो जाएगा ब्रिटेन, है ना, ब्रिटेन। ब्रिटेन की जो है नई प्रधानमंत्री लिज ट्रस ने, भारतीय मूल की ब्रिटेन की अटार्नी जनरल थी ब्रेवरमैन, सुएला ब्रेवरमैन। ये ये जो है अटार्नी जनरल थी। अटार्नी जनरल किसे बोलते हैं? अटार्नी जनरल को महान्यायवादी बोलते हैं। महान्यायवादी थी, महान्यायवादी थी। अब इनको गृह सचिव नियुक्त किया गया है अटार्नी जनरल को, है ना। तो ध्यान रखिएगा, इससे पीएम बनी है ब्रिटेन की नई पीएम लिज ट्रस, है ना। इन्होंने किसको हरा दिया? ऋषि सुनक को। ऋषि सुनक हराकर लिज ट्रस ब्रिटेन की नई प्रधानमंत्री बनी है, महिला है। और ये दूसरी महिला, तीसरी महिला प्रधानमंत्री हैं, तीसरी महिला ब्रिटेन की तीसरी तीसरी महिला प्रधानमंत्री। इनके पहले कौन बन चुकी हैं? तो मार्गरेट थैचर, जो iron lady of the world बोला जाता है, मार्गरेट थैचर।
पहली थी, उसके बाद थेरेसा मे, थेरेसा मे दूसरी, और तीसरी हो गई लिज ट्रस्ट, लिज ट्रस। तो ये ध्यान रखिएगा ब्रिटेन। हाल ही में किस राज्य सरकार ने छात्राओं के लिए पुथुगाई है ना पेन योजना शुरू किया? पुथुगाई पेन योजना शुरू किया, तो इसका उत्तर हो जाएगा तमिलनाडु के द्वारा। पुथुगाई पेन योजना छात्राओं के द्वारा एक शिक्षा कार्यक्रम है, शिक्षा और छात्रवृत्ति, छात्रवृत्ति कार्यक्रम, शिक्षा और छात्रवृत्ति कार्यक्रम है। तो तमिलनाडु ने पुथु, पुथुगाई, इसको ऐसे भी लिखते हैं पुथुगाई है ना पेन योजना, ऐसे भी लिख सकते हैं। तो ये इसलिए शुरू किया गया है पुथुगाई पेन योजना, और ये छात्राओं के लिए है, खास करके, खास करके छात्राओं के लिए शुरू किया गया है। भारत और किस देश ने 26 देशों के लिए काउंटर रैंसमवेयर अभ्यास आयोजित किया है? भारत और किस देश ने मिलकर, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। भारत और किस देश ने, है ना, ऐसे प्रश्न परीक्षा में जरूर आएंगे, मिलकर 26 देशों के लिए काउंटर रैंसमवेयर, रैंसमवेयर क्या होता है? एक मैलवेयर होता है, कंप्यूटर वायरस, कंप्यूटर वायरस होता है। तो कंप्यूटर वायरस है ना, किस देश ने मिलकर यह अभ्यास आयोजित किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा भारत और ब्रिटेन। भारत और ब्रिटेन, इसका सही जवाब होगा भारत और ब्रिटेन ने मिलकर 26 देशों के लिए कंप्यूटर रैंसमवेयर जो अभ्यास आयोजित किया है। और ये अति महत्वपूर्ण प्रश्न है। भारतीय सुरक्षा परिषद और सुरक्षा प्रणालियों ने सुरक्षा के लिए सुरक्षा एरोस्पेस प्रणाली के सहयोग से 26 देशों के लिए सफलतापूर्वक साइबर सुरक्षा अभ्यास का डिजाइन और संचालन किया है ना। तो इस तरीके से इंटरनेशनल काउंटर रैंसमवेयर इनिशिएटिव अंतर्राष्ट्रीय साइबर फिरौती रोधी के तहत संचालित किया गया है, जो साइबर अपराधों से क्या किया जा सके, निपटा जा सके। तो भारत और ब्रिटेन ने रैंसमवेयर अभ्यास आयोजित किया है। इस अभ्यास का उद्देश्य विभिन्न संगठनों को साइबर हमले के संकट से सुरक्षा प्रदान करना है। विभिन्न संगठनों को साइबर हमले के सुरक्षा से बचाना है, यही इसका अभ्यास है।
हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने जस्टिस एम दुरई स्वामी को किस हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस नियुक्त किया है? है तो ये याद रखिएगा, मद्रास हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस बने हैं एम दुराई स्वामी। मद्रास हाई कोर्ट के नए चीफ जस्टिस एम दुराई स्वामी बने हैं, तो वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अच्छा, तो ये देखेंगे चीफ जस्टिस जो हाई कोर्ट के, हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश जो होते हैं, मुख्य न्यायाधीश है ना, नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट, उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। कितने समय के लिए? तो बासठ वर्ष की उम्र तक। हाँ, बासठ वर्ष की उम्र तक, जबकि सुप्रीम कोर्ट का पैंसठ वर्ष की उम्र तक होता है। बासठ वर्ष की उम्र तक इनका जो है कार्यकाल होता है हाई कोर्ट में न्यायाधीशों का। मद्रास हाई कोर्ट कब बना था? अठारह सौ बासठ में। अठारह सौ बासठ में बना था मद्रास हाई कोर्ट। भारत में तीन हाई कोर्ट सबसे पहले बने। सबसे पहले कलकत्ता बासठ में ही, बासठ में ही कलकत्ता, मद्रास और बंबई। तो कलकत्ता हाई कोर्ट पहले बना, उसके बाद मद्रास हाई कोर्ट अठारह सौ बासठ में ही तीनों बने थे। तो याद रखिएगा, अब नए चीफ जस्टिस बने हैं मद्रास हाई कोर्ट के एम दुरई स्वामी। एम दुरई स्वामी नए चीफ जस्टिस बने हैं। हाल ही में किस देश ने चार विवादित प्रशांत द्वीपों के वीजा मुक्त यात्रा समझौते को समाप्त कर दिया है ना? जापान के साथ था, पहले समझौता था, विवादित था। अब वहां पर चार द्वीपों पर वीजा मुक्त जो चले जाते थे जापान वाले, अब वीजा मुक्त जो समझौता था कि वीजा मुक्त, वीजा फ्री वीजा से आप जा सकते हैं, वीजा की जरूरत नहीं पड़ेगी, अब समाप्त कर दिया। तो ये समाप्त किया है रूस ने। रूस ने जो है समाप्त कर दिया। और ये वीजा मुक्त यात्रा समझौता जो था वो रूस और जापान का, रूस और जापान का समझौता था, समझौता था जो उन्नीस सौ निन्यानवे है ना, उन्नीस सौ निन्यानवे में हुआ था, है ना। तो ये ध्यान रखिएगा, अब जापान के लोग उन चार द्वीपों पर वीजा मुक्त नहीं जा पाएंगे, उसके लिए वीजा की जरूरत पड़ेगी। रूस ने चार विवादित प्रशांत द्वीपों के जापान के नागरिकों के लिए वीजा मुक्त यात्रा समझौते को समाप्त कर दिया। ये जापान के नागरिकों, जापान के नागरिकों को अब वीजा मुक्त नहीं जाने दिया जाएगा। तो जापान के नागरिकों के लिए वीजा मुक्त नहीं रहेगा, उसको रूस ने समाप्त कर दिया है। यह समझौता रूस और जापान के बीच उन्नीस सौ निन्यानवे में हुआ था, है ना। तो ये ध्यान रखिएगा, रूस की राजधानी है मास्को, राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन, व्लादिमीर पुतिन है, है ना। ध्यान रखिएगा दुनिया का सबसे बड़ा देश है और रूस में ही है साइबेरिया इलाके में बैकाल झील, दुनिया का सबसे गहरा झील बैकाल झील साइबेरिया में है, रूस की साइबेरिया में है बैकाल झील। ध्यान रखिएगा, मीठे पानी का सबसे गहरा झील है बैकाल झील। हाल ही में सुब्रतो कप अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल टूर्नामेंट कहाँ शुरू हुआ है? सुब्रतो कप अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल टूर्नामेंट कहाँ शुरू हुआ है? तो सुब्रतो कप ये शुरू हुआ है नई दिल्ली में। कहाँ शुरू हुआ है? नई दिल्ली में फुटबॉल का टूर्नामेंट है। सुब्रतो कप अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल टूर्नामेंट की शुरुआत हुई है। यह इकसठवां सत्र का आयोजन कोविड नाइन्टीन के कारण दो साल के बाद शुरू हो रहा है, छह सितंबर से शुरू हुआ है और यह इकसठवां संस्करण है। इकसठवां संस्करण दो साल बाद, बाद शुरू हो रहा है कोविड के कारण, कोविड के कारण, नहीं तो दो साल पहले हो जाता, ये बात याद रखिएगा। कोविड के कारण दो साल लेट से शुरू हो रहा है ये, है ना। इकसठवां संस्करण है इसका, नई दिल्ली में हो रहा है। इस टूर्नामेंट के पिछले सत्र का आयोजन दो हज़ार उन्नीस में किया गया था, जबकि दो हज़ार बीस और इक्कीस में टूर्नामेंट का आयोजन नहीं हो सका। पिछला टूर्नामेंट कहाँ हुआ था? दो हज़ार उन्नीस में, और लेकिन दो हज़ार बीस और इक्कीस में नहीं हुआ, दो हज़ार बाईस में हुआ। क्योंकि हर साल होता है ये, तो इस तरीके से दो साल लेट शुरू हुआ है। इसकी शुरुआत होगी छह सितंबर से, छह सितंबर से शुरू हुआ है, छह सितंबर से शुरू हुआ है, है ना। छह सितंबर से नई दिल्ली में शुरू हुआ है, ये बात याद रखना है आप लोगों को। नई दिल्ली में कहाँ हुआ है?
तो B R Ambedkar stadium, Tejas football ground, Subroto park और जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में किया जाएगा। 6 सितंबर को होगा डीडी स्पोर्ट पर सीधा प्रसारण। तो ये सारी बातें ध्यान रखिएगा, है ना। सुब्रतो कप एक फुटबॉल टूर्नामेंट है, इकसठवां संस्करण नई दिल्ली में शुरू हुआ, 6 सितंबर से शुरू हुआ है, 2 साल बाद शुरू हुआ है, 2019 और सॉरी 2019 में लास्ट हुआ था, 2 साल नहीं हुआ, 2020 में और 2021 में नहीं हुआ, तो 2 साल लेट से हो रहा है। तो आज के लिए इतना ही, ये सारे फैक्ट आप याद रखिएगा। कल फिर मिलेंगे इसी तरीके के प्रश्नों के साथ। तभी सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।